चलिए सर स्टार्ट करते हैं। ध्यान से देखते जाइएगा आप कि कैसे करना है, नहीं करना है, सारी चीजें। एक बहुत सिंपल सा चैप्टर है। चैप्टर का नाम है हमारा मटेरियल कह लो या inventory कह लो। इस चैप्टर के बारे में थोड़ा सा मैं बता दूं, ये आपके सेमेस्टर वन में और एक सेमेस्टर फोर में, यानी दो सेमेस्टर है, एक है सेमेस्टर वन और एक है सेमेस्टर फोर। ये सेम कॉन्सेप्ट सेमेस्टर वन में भी पूछा जाता है और सेमेस्टर फोर में भी पूछा जाता है। अगर मैं बात करूं सेमेस्टर वन और सेमेस्टर फोर की, तो डेट शीट आ गई, एक मिनट। तो मैं कह रहा था सेमेस्टर वन और सेमेस्टर सेमेस्टर वन जो है ना, हाँ जी वॉइस आ रही है, आ रही है, रुक जाओ एक मिनट। सेमेस्टर वन के अंदर इसको inventory के नाम से और सेमेस्टर फोर में इसे मटेरियल के नाम से जाना जाता है। लेकिन सेमेस्टर फोर के अंदर ये inventory वाला पार्ट तो रहता ही रहता है, इसके साथ कुछ एक्स्ट्रा भी होता है। यानी ये चैप्टर दो हिस्से में सेमेस्टर फोर में बांट दिया जाता है, एक तो जो हम आज करेंगे ये और प्लस में एक्स्ट्रा। और सेमेस्टर वन के अंदर ये inventory वाले नाम से जाना जाता है। और मजे की बात है, सेमेस्टर वन में भी ये दस नंबर का सवाल पूछा जाता है और सेमेस्टर फोर में भी दस नंबर का। मैं हर बार बताता हूं बच्चों को सेमेस्टर वन में भी और जब सेमेस्टर फोर में होता है तब भी मैं बताता हूं कि भैया ये इंपॉर्टेंट है, पढ़ लो। जैसे कि आपका शेयर कैपिटल बारहवीं में भी पूछा जाता है और सेमेस्टर फोर के अंदर भी पूछा जाता है, तो सेम कुछ ना कुछ लिंक रहता है। तो आज हम इसको डिटेल में समझेंगे और इतना बड़ा चैप्टर नहीं है कि इसके लिए हम दो से तीन दिन लगाएं। मैं अगर सिर्फ एक क्वेश्चन कर दूं ना इस चैप्टर का, एक से दो क्वेश्चन, तो क्लियर हो जाता है कि भैया इसी के अंदर ये चैप्टर समझ में आ जाता है। बड़ा सिंपल सी बात है। बच्चे कह भी रहे हैं सर लीफो फीफो एवरेज, बिल्कुल सही जवाब दे रहे हैं बच्चे। तो inventory, बिजनेस का ना सबसे बड़ी टेंशन और ज्यादा से ज्यादा जो बिजनेस है ना वो सरवाइव नहीं कर पाते सिर्फ इन्वेंट्री मैनेजमेंट ना होने की वजह से। सर इन्वेंट्री का मतलब क्या है sir? Sir stock. Sir stock का मतलब क्या है, जो आप माल लेके आते हो ना, तो माल जब लेके आती हो तो इसे मैनेज करना थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है, मैनेज करना थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है, और स्पेशली जहाँ पे बहुत बड़े क्वांटिटी के अंदर डील किया जाता है। जैसे सर मैं बात करता हूँ केमिस्ट की, केमिस्ट की केमिस्ट की मार्केट ऐसे है ना, जो दवाई वगैरह बेचते हैं केमिस्ट, उनकी मार्केट ऐसे है कि उनके मेडिसिन के ऊपर एक्सपायरी डेट ना बहुत जल्दी की होती है मेडिसिन पे, कुछ पे ज्यादा दिनों की भी होगी, कुछ पे जल्दी पे, और कुछ मेडिसिन उनके ऐसे भी होते हैं जो कि बिक नहीं पाते। जैसे कि मान लेते हैं कि कोविड के टाइम पे आप सपोज एग्जांपल कोविड के टाइम पे आप देखो तो कुछ मेडिसिन ऐसे थे जो कि बहुत बिक रहे थे, या फिर कुछ इक्विपमेंट ऐसे थे बहुत बिक रहे थे, अब बिकने ही बंद हो गए क्योंकि लोगों को जरूरत ही नहीं है। तो केमिस्ट के दुकानदार में ना अगर एक गलती कर दे तो अभी के अभी कुछ एक मिस्टेक कर देना, उनका ना ये पूरा जो केमिस्ट का दुकान का एक सिस्टम होता है ना, वो थोड़ा सा रैक बना के रखते हैं हर चीजों का, ठीक है ना। तो जैसे हमने एक सामान खरीदा, मान लेते हैं एक सामान एक तारीख को खरीदा, एक सामान दो तारीख को खरीदा, एक सामान तीन तारीख को खरीदा, एक सामान चार तारीख को खरीदा, सेम सामान है हमारा ये जो हम बेचते हैं रेगुलर बेसिस पे। तो अब एक तारीख को जो खरीदा, दो तारीख को जो खरीदा, तीन तारीख को जो खरीदा, चार तारीख को खरीदा, इनको क्या करना होता है, सबसे लेटेस्ट वाला कौन सा है, जो मैंने कौन सा खरीदा होगा सर, चार तारीख को जो खरीदा होगा वो सबसे लेटेस्ट होगा, क्योंकि मैंने इसे अभी रिसेंटली चार तारीख में खरीदा। और सबसे पुराना कौन सा होगा सर, एक तारीख। तो अब एक्सपायरी जल्दी किसकी आ सकती है, एक तारीख वाले की आएगी या फिर चार तारीख वाले की? पहले एक्सपायरी एक तारीख वाले की आएगी, चार तारीख वाले की बाद में आएगी। जब हम काउंटर के अंदर सामान रखते हैं ना, तो सामान कुछ हम यहाँ रखते जाते हैं, तो जो पुराना वाला माल होता है वो पीछे जाता जाता है, वो पीछे जाता जाएगा पुराना वाला माल। और हम गलती क्या करते हैं, हम आगे वाले माल को बेच देते हैं सीधा, तो वैसे पुराने वाला पीछे रह गया, वो एक्सपायर हो जाता है, जिसकी वजह से हमें स्टॉक की दिक्कत हो जाती है अच्छी खासी। <clears throat> तो अब हमें इसी प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए ये मेथड बनाया गया है। कुछ ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ऐसा रहता है कि भैया पुराना माल हम बाद में बेचेंगे, पुराना सामान ज्यादा महँगा बिक सकता है आगे चल के, तो उसको बाद में बेचेंगे। कुछ दुकानदार ऐसा करते हैं कि भैया पुराना सामान पहले बेच दो, खराब हो सकता है, हम पहले नए वाले को रख लेते हैं और पुराने वाले को बेच देंगे। और कुछ दुकानदार बोलते हैं भैया नए और पुराने में कोई फर्क नहीं है, हम डेली बेसिस पे बेचेंगे। तो तीन तरीके के दुकानदार होते हैं, तो उसके अलग-अलग नाम है। इस चैप्टर में हम क्या सीखने वाले हैं, पहले हम चैप्टर का कोर थीम देख लेते हैं। चैप्टर के अंदर क्या सीखेंगे हम, मान लेते हैं एक हमारा फैक्ट्री है, ध्यान देना आप, इस चैप्टर के अंदर क्या सीखेंगे, मान लो हमारा फैक्ट्री है, बिल्कुल ध्यान दीजिए आप, एक फैक्ट्री है, और फैक्ट्री के अंदर सामान बन रहा है और यहाँ पे एक हमारा गोडाउन है, गो, यहाँ पे एक गोडाउन है या वेयर हाउस कह लो, गोडाउन या वेयर हाउस। और इसके बाहर यहाँ पे आपका क्या है सर, यहाँ पे शोरूम है या फिर दुकान कह लो जहाँ से सामान को आप पब्लिक को बेचोगे। ये चेन चलता है। यहाँ पे जब कभी भी क्या करते हैं, ये फैक्ट्री से सामान खरीद के यहाँ पे लेके आते हैं, फैक्ट्री से सामान खरीद के यहाँ लेके आए और यहाँ पे बहुत बड़ा एक स्टोर होता है जहाँ पे सामान को स्टोर किया जाता है। बड़ी सिंपल सी बात है, मैंने तो इसका रियल एग्जांपल देखा हुआ है, रियल एग्जांपल मैंने देखा है, आप भी देखोगे चांदनी चौक वगैरह पे जाओगे ना तो ये एक होलसेल मार्केट है, आप देखोगे दुकान इतनी इतनी सी है, लेकिन आप एक करोड़ का ऑर्डर दो, एक करोड़ का ऑर्डर एक्सेप्ट कर लेंगे वो। उनका फैक्ट्री होता है, गोडाउन कहीं और दूर बनाते हैं, क्योंकि चांदनी चौक एक बहुत महँगा एरिया है, सीपी सेम ऐसे महँगा एरिया है, तो एक छोटा सा ऑफिस रहते हैं, उसके बाद क्या करते हैं, आपको सैंपल रखते हैं सिर्फ दुकान पे। तो ये एक तरीके से मान लो यहाँ पे दुकान पे सैंपल गोडाउन है यहाँ पे। अब इस गोडाउन पे ये क्या करते हैं, फोन करते हैं यहाँ पे शोरूम से कि भैया हमें इतना माल भेज दो। तो ये गोडाउन के ऊपर जो बैठा है ना अकाउंटेंट, जो गोडाउन पे अकाउंटेंट बैठा है, इसकी जिम्मेदारी बनती है कि इसको कौन सा सामान भेजना है, नए वाला पहले सामान भेजना है या पहले पुराने वाला सामान भेजना है, या चलेगा दोनों में से कोई भी भेज दो पहले, फटाफट से आया है ऑर्डर। तो यहाँ पे जो व्यक्ति काम कर रहा है, जो यहाँ पे व्यक्ति अकाउंटिंग कर रहा है, इसकी अकाउंटिंग को बेसिकली हमें समझना है। और जो यहाँ पे व्यक्ति बैठा होता है वो रजिस्टर के अंदर एंट्री करता है। आप कई बार देखोगे ना तो कई बार गोडाउन से जब सामान आता है ना ट्रक के ट्रक, आपने कई बार मूवी वगैरह में देखा हो या रियल लाइफ में देखा हो, जब गोडाउन के अंदर सामान आ रहा होता है ना तो वहाँ का जो गोडाउन के बाहर गार्ड होगा या फिर गोडाउन को जो पूरा संभालता होगा वो रजिस्टर लेके उस गाड़ी का नंबर, और नॉर्मली आप कहीं अच्छे कहीं भी सोसाइटी वगैरह में भी जाते हो ना तो वहाँ पे भी आपकी एंट्री कराते हैं अंदर आने से पहले, जाने के टाइम पे नहीं कराते अंदर आने के। सेम ऐसे गोडाउन में जब सामान आता है सारा एंट्री वगैरह कराया जाता है। तो हमें अकाउंटिंग किसकी करनी है सर? हमें अकाउंटिंग बेचने के लिए नहीं करनी, हमें अकाउंटिंग इसकी करनी है। तो इसका मतलब जब ये फैक्ट्री से सामान आएगा तो ये खरीद नहीं रहा, ये क्या कर रहा है, रिसीव। और जब ये सामान यहाँ भेज रहा है तो ये बेच नहीं रहा, ये क्या कर रहा है, इशू कर रहे हैं। कई बार ऐसा भी हो सकता है कि हमारा मतलब कि मान लेते हैं कि इतना ज़्यादा हम बिज़ी हैं या फिर हमने ध्यान नहीं दिया, हमने गलत माल भेज दिया वहाँ पे शोरूम में। तो शोरूम में बोलेगा, यार ये तूने क्यों भेज दिया? ये तो पहले से पड़ा था। तो वो सामान क्या होगा, हमारे वापसी आ जाएँगे, जिसको बोलते हैं हम रिटर्न आ गया। ठीक है ना? कौन सा रिटर्न आया? जो इशू किया था वो क्या आ गया, हमारा रिटर्न हो गया। कई बार क्या होता है कि शोरूम वाले ना, शोरूम वाले डील कर लेते हैं कस्टमर से। फोन आया शोरूम में कि भैया मुझे इतनी क्वांटिटी चाहिए सामान, क्या मिल जाएगा? ऐसे सिचुएशन के अंदर अगर आपने बोला इतनी क्वांटिटी सामान चाहिए मिल जाएगा, शोरूम वाले ने बोला कि हाँ, शोरूम वाले ने कस्टमर को बोला जी मिल जाएगा। शोरूम वाले ने यहाँ पे पूछा किससे, इस अकाउंटेंट से, भाई हजार क्वांटिटी भेज दे। इसने बोला सर अभी भिजवा रहा हूँ। दोनों तरफ से ओके, ये भी बोल रहा है भिजवा रहा हूँ, इसने भी बोल दिया दे दूँगा। लेकिन दुकान में देखा तो सिर्फ कितने क्वांटिटी थे इसके पास, 900 क्वांटिटी। ऐसा भी पॉसिबल होता है। तो जब कभी भी हमारे पास सामान नहीं है लेकिन हमने आगे प्रॉमिस कर दिया कि हम आपको दे देंगे, ऐसा नहीं है कि उसे नहीं देंगे, देंगे जरूर, कहीं और से अरेंज करके चाहे देना पड़े। तो जब हमारे गोडाउन में सामान ही नहीं है लेकिन मैंने बोल दिया मैं दे दूँगा, तो उसको बोलते हैं शॉर्टेज। उसको क्या बोलेंगे हम, क्योंकि शॉर्टेज पड़ गया हमारे पास सामान का। सिंपल सा देखो, वर्ड जो बनाया हुआ है ना, अगर आप सही से पढ़ाई करते हो ना, सही से स्टडी करते हो ना, तो जो शब्द बने हुए हैं, चाहे इंग्लिश का हो चाहे हिंदी का, आप डेली यूजेस में अकाउंटिंग में तो यूज करते हो, लेकिन उसे कनेक्ट नहीं कर पाते बिल्कुल अच्छे तरीके से। नॉर्मली अगर मैं बोलूँ ना शॉर्टेज, तो आपको पता है शॉर्टेज का मतलब क्या है, लेकिन अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि भैया सामान था नहीं लेकिन मैंने किसी को प्रॉमिस कर दिया, तो वो किसका पार्ट माना जाएगा, हमारा शॉर्टेज का पार्ट। तो यहाँ पे हमने दो बातें सीखी, हमें अकाउंटिंग किसके लिए करना है, हम सामान बेचने वाले भी नहीं है और हम, हम सामान खरीदने वाले नहीं है। कहीं ना कहीं हम एक मीडियोकर हैं जो कि हम सामान को क्या करने वाले हैं, मैनेज करने वाले हैं। जिसको सामान का मतलब क्या, स्टॉक को मैनेज करने वाले हैं, और स्टॉक कहीं ना कहीं एक मटेरियल होता है और इसको कहीं ना कहीं क्या बोलते हैं, इन्वेंट्री। अकाउंट्स के अंदर, अकाउंट्स के अंदर इसको गवर्न करने की जिम्मेदारी ए एस टू उठाता है। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड टू कहता है कि भैया इसकी देखरेख मैं करने वाला हूं। अकाउंटिंग स्टैंडर्ड टू कहता है हमें, जिसके ऊपर अप्लाई होता है। तो हमने क्या देखा सर, अब सर ये कैसे करेगा मेंटेन, ये साधारण व्यक्ति अगर आपको ही दिया जाए तो आप बिल्कुल रजिस्टर में एक मेंटेन करोगे। तो रजिस्टर में कैसे मेंटेन करोगे, कोई भी कॉलम हो सकता है। मान लेते हैं कि एक कॉलम, दो कॉलम और तीन कॉलम बना लिए मैंने, सपोज करो बना लिए। यहाँ पे जो मेरे पास रिसीव होगा उसको लिखता जाऊँगा मैं, यहाँ पे जो मेरा इश्यू होगा उसको लिखता जाऊँगा, और यहाँ पे मैं लिख दूँगा कितना बैलेंस है। मान लो मैंने रिसीव किया सौ यूनिट, बेचे मैंने, भेजे कितने यूनिट, अस्सी, तो बच कितने गए, बीस यूनिट। तो हमें यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ यूनिट का हिसाब नहीं रखना, यूनिट के साथ साथ हमें उसके अमाउंट का भी ध्यान रखना है, ताकि हमारा अकाउंटेंट जो है एक्चुअल फिगर आउट कर पाए। क्योंकि हमने बोला कि भैया तुझे मैंने ना सौ रुपए वाला सामान दिया है, तो ये तभी प्रॉफिट मार्जिन करके आगे बेचेगा। कई बार दुकान पे ऐसा होता है, बोलता है कि भैया दो तरीके के स्टॉक है, एक पुराने एमआरपी वाला, एक नए एमआरपी वाला है। पुराने वाला स्टॉक पड़ा हुआ है आपको थोड़ा सस्ता पड़ जाएगा, और नए वाला स्टॉक है वो आपको ऑन एमआरपी मिलेगा। ऐसा कई बार आपको दुकान पे देखने को मिलेगा।
तो सेम वही तरीका होता है, क्योंकि इनके पास स्टॉक का सारा का सारा क्या रहता है, अपडेट रहता है। सर आपने कॉस्ट अकाउंटिंग की टाइमिंग दिया था, पता नहीं क्या बातें कर रहे हैं भाई। जो भी है ना आपका अभी जो भी है कॉस्ट अकाउंटिंग का मान लो आप जो भी है अभी आपकी क्लासेस चलेगी जब तक ये चैप्टर पूरा अभी खत्म नहीं हो जाता, आप सिर्फ देखते जाइए समझते जाइए, फिर सारी टाइमिंग वगैरह जो भी, जो बच्चे नए ज्वाइन हुए डेली बेसिस पे बच्चे नए न्यू ज्वाइन होते हैं, तो मैं उनको बोलना चाहूंगा कि भैया आप आज ज्वाइन हुए कोई फर्क नहीं पड़ता पिछला चैप्टर आपको आता है या नहीं आता, ये किसी से लिंक नहीं है। आज आप आए हो तो बस तसल्ली रखो कि आज जो भी सीखोगे अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पे हमारा सबसे पहली बात हमने क्या देखा सर, हम जो अकाउंटिंग करने वाले हैं किसके लिए अकाउंटिंग करने वाले हैं, हम हम अकाउंटिंग करने वाले हैं गोडाउन के लिए। और गोडाउन वाले क्या बनाएंगे, एक रजिस्टर बनाएंगे सर। रजिस्टर में कितने कॉलम खींचेंगे, ये तीन ही होना चाहिए, चौथा तो मुझे नहीं लगता जरूरत है। और तीन कॉलम के अंदर क्या लिखेंगे, एक तो ये रिसीव के बारे में लिखेंगे, एक इशू के बारे में लिखेंगे और एक बैलेंस के बारे में लिखेंगे। सर रिसीव के बारे में जब हम लिखेंगे तो रिसीव का मतलब क्या है, हमने सामान खरीदा है? नहीं, हमें कहीं फैक्ट्री से माल आया हुआ है, हम खरीदने के रिस्पॉन्सिबल नहीं हो तो मालिक खरीदेगा, बस हमारे पास माल आएगा उसकी एंट्री हम करेंगे। इशू का मतलब क्या है सर, शोरूम से ऑर्डर आएगा भैया माल भिजवा दे, मैंने भिजवा दिया और एंट्री कर लिया। बैलेंस का मतलब मेरे पास स्टॉक कितने का पड़ा हुआ है। जो बच्चे टैली वगैरह करते हैं ना लाइफ में, अकाउंटेंट वगैरह की बोलते हैं, जॉब करेंगे टैली करेंगे, तो उसके अंदर अच्छा खासा इन्वेंट्री मैनेजमेंट का स्टॉक इन्वेंट्री एक टैली के अंदर होता है ऑप्शन, तो इन्वेंट्री मैनेजमेंट भी करना पड़ता है, तो वो यहीं से मैनेजमेंट करना होता है। सेम ऐसा वो कंप्यूटराइज फॉर्मेट में बन जाता है और ये वाला सेम हमारा क्या बन जाता है, एक मैनुअल फॉर्मेट में, जो हम सीखेंगे मैनुअल, क्योंकि कंप्यूटराइज तो अभी हम कर नहीं सकते। सर अगर हम रिसीव करेंगे ना तो तीन बातों का ख्याल रखना है। एक सर कितने क्वांटिटी आया ये ख्याल रखना है, एक किस रेट का आया ये ख्याल रखना है, और एक टोटल कॉस्ट कितने की पड़ी हमें ये ख्याल रखना है हमें, क्योंकि उनके साथ ना बिल भी आता है। मान लेते हैं मेरे पास हजार क्वांटिटी आए तो मैं हजार के इसके नीचे लिख दूंगा, दो रुपए वाला था तो मैं किसके नीचे लिख दूंगा, इसके नीचे लिख दूंगा, और फिर टोटल कितने का हो गया, हजार इंटू में दो, टोटल हो जाएगा हमारा दो हजार। जब हम बेचेंगे तो तभी तीन बातों का ख्याल रखना है सर। बेचेंगे तो कितने क्वांटिटी हमने बेच दिया, किस रेट का बेचा, और फिर हमारा पास टोटल कितने का बिका, ये याद रखना है। जब बैलेंस होगा तो बैलेंस में भी तीन बातों का ख्याल रखेंगे, क्या क्या, क्वांटिटी, रेट और टोटल कितने का बचा है। तो कुछ कुछ फॉर्मेट, ये बेसिकली कोई ऐसा स्टेटमेंट का फॉर्मेट नहीं है, मैंने बोला ना कि एक तरीका है बनाने का जिससे कि हमारा काम आसान हो जाता है। सर इसको, इसके अंदर ना कुछ कुछ मेथड्स भी हैं काम करने का। मैंने बोला ना कि पहले वाला पहले बेच देंगे, बाद वाला बाद में बेचेंगे, तो इसमें ना कुछ मेथड्स है। तो कितने मेथड?